किस प्रकार से एक इंसान को जो है जानवरों के तरह जो है हलाल कर दिया गया, गला जो है काट दिया गया। तुम्हारा जो है कलेजा नहीं थरथराया था क्या? तुम अपना भाई को, अपने बहन को इस प्रकार से मारता क्या? शर्म नहीं आया तुम्हारे अंदर क्या? तुम्हारे अंदर का जमीर जिंदा नहीं था क्या? तुम एक बार सोच लेता कि जिसको मार रहे हैं वो भी तो किसी का बेटा है, वो भी तो किसी का भाई है। जिस बिस्तर पर, जिस बिस्तर पर जो है उनको मारा गया वो बिस्तर जो है खून से लहूलुहान है। दिखाइए, दिखाइए जरा, इसी चादर पर जो है रईसुद्दीन सोया हुआ था। आप देख सकते हैं खून किस प्रकार से है मित्रों। ये ब्लड है उनका, ये ब्लड है, ये ब्लड है, देखिए ये ब्लड है और ये तकिया इसमें है इस देश का मित्रों, और दुर्भाग्य है इस अररिया जिला का और खासकर इस जोकी विधानसभा का। इस घर में मर्डर हुआ है और जोकी की पुलिस जो है, जोकी का एसएचओ जो है और एएसआई जो है, अभी मुझसे बात हुई, उनको मैंने कहा इस घर में मर्डर हुआ है और यहाँ तक एक भी होम गार्ड का जवान, ये घर है इस पर जो है अब भूत बसेरा करेगा, जिन्नात बसेरा करेगा, अब जो है चोर चिल्लर बसेरा करेंगे। ये घर पूरी तरह से मित्रों उजड़ चुका है। अब इस घर में रहने वाले चाची, आज इनके बेटे को मारा गया है, कल नहीं बोलिएगा ना, कल आपके बेटे को जो है ना टांग हाथ पूरा सब कुछ काट देगा, गर्दन काट देगा, कोई सुनने वाला नहीं होगा। कैसे मारा था?
चक्कूसँ जभेद कए कऽ घरमे।
दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं khas khabren bihar. इस वक्त मैं अररिया जिला के जोकी हाट में हूं और जोकी हाट का ये मटियारी पंचायत है दोस्तों। और ये वार्ड नंबर को बता दूं दोस्तों, वार्ड नंबर 9 है मित्रों। और वार्ड नंबर 9 के ए, उसी वार्ड सदस्य के घर में हूं। वार्ड नंबर 9 के जो वार्ड अध्यक्ष थे रईसुद्दीन नाम था उनका। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, पिछले रात को जो है यानी कल वाले रात को 2 बजे के लगभग जो है रईसुद्दीन इसी घर में सो रहा था और जो है उनके दुश्मनों ने आकर धारदार हथियार से जो है उनके गले को रेत दिया, हमेशा के लिए जो है इस दुनिया से जो है उनको जुदा कर दिया। आज उनके घर में मित्रों मातम परस रहा है। माँ बहन भाई और उनकी पत्नी का जो है रो रो करके बुरा हाल हो चुका है और कहीं ना कहीं माँ बाप सारे लोग जो है होशो हवास को खो चुके हैं। दोस्तों उनके मैं आपको बता दूं, रईसुद्दीन जो वार्ड सदस्य है जिनकी निर्मम हत्या कर दी गई, तलवार से, भाला से, छुरा से गोद गोद कर जो है उनके गर्दन को जो है तन से जुदा कर दिया। वो अपने पीछे जो है 7 ऐसे लाचार बच्चों को, बच्चियों को छोड़ कर गया है जिनका अब इस दुनिया में खुदा के अलावा कोई सहारा नहीं बचा। यही वो घर है, कैमरा पर्सन दिखाना चाहेंगे। इस आंगन में चारों तरफ से भीड़ लगी हुई है दोस्तों, ये भीड़ है और पूरा गांव जो है इस वक्त मित्रों मातम पर, मातम पूरे गांव में जो है मातम परस रहा है और सारे लोगों का जो है हाल बुरा हो चुका है।
चूँकि ये घटना जो है कोई साधारण घटना नहीं है, ये घटना बहुत बड़ा घटना है। ये ये वो घर है, आइए हम आपको दिखाते हैं जहां पर रईसुद्दीन की जो है निर्मम हत्या कर दी गई। बताया जाता है कि रईसुद्दीन जो है रात को अपने चौक से आया और घर में जो है सो रहा था और सो रहा था उसी बीच जो है रात के दो बजे इसी घर में उनकी पत्नी भी थी दोस्तों। वहीं से वहीं से लीजिए ना आप, वहीं से लीजिए। ये देखिए दोस्तों, वो उधर रखिए, बाहर रखिए। यही पर जो है ये रईसुद्दीन जो है सोया हुआ था और आप देख सकते हैं बिल्कुल ब्लड पूरी तरह से इस घर में है, खून है, उनको मार दिया गया है। इसी घर में तरपा तरपा कर जो है मार दिया गया है। पूरा घर जो है खून से जो है लहूलुहान हो चुका है। अब रईसुद्दीन इस दुनिया में तो बचा नहीं दोस्तों। दोस्तों रईसुद्दीन तो अब इस दुनिया में बचा नहीं, उनको दुश्मनों ने जो है तरपा तरपा करके मार दिया और कहीं ना कहीं मौत के घाट उतार दिया दोस्तों। अब सवाल ये उत्पन्न होता है कि जिन्होंने रईसुद्दीन को तरपा तरपा कर मारा, उनके माँ से, उनके भाई से, उनकी छोटे छोटे बच्चे से, उनकी पत्नी से, उनका बेटा बाप और जो है उनका जो है भाई छीन लिया। क्या अब उस दुश्मनों को जो है मौत के घाट उतारा जाएगा? क्या उनको फांसी के तख्ते पर चढ़ाकर रईसुद्दीन के फैमिली को, रईसुद्दीन के पूरे परिवार को, उनके रिश्तेदार को इंसाफ मिलेगा? ये भी एक कहीं ना कहीं सवाल उत्पन्न होता है। अब ये उनके भाई हैं और कुछ गांव के लोग हैं, आइए उनसे हम जानने का प्रयास करते हैं क्या कुछ घटना घटित हुआ था, क्या आपसी रंजिश थी, क्या कुछ था, आइए इनसे जो है जानते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
अब्दुल रज़ाक।
क्या हुआ था आपके भाई को, क्यों मौत के घाट उतार दिया गया?
सर कोई मैटर नहीं था और प्लस उसमें क्या था नहीं था तो तुम्हें वो उन्हीं को पता होगा। और रही बात जो ये हत्या हुआ था उस कल पर कल वाले रात में सत्ताईस तारीख को रात में जो मासूम नाम का जो लौंडा था जो गिरफ्तार में ले लिया था पुलिस वाला ने, और वो लगभग तीन चार चक्कर लगाया वहीं पे। तो जब वो नया बंदा लगाने लगा तीन चार चक्कर, तो हम आए बाहर उससे पूछने लगे कि क्या मैटर है, तुम चक्कर क्यों लगा रहे हो? कह रहा शाहिद का घर कौन सा है? तो मैं कहा शाहिद का घर यही है, बोलो क्या बात है। तो हम शाहिद को वहाँ पे जगाने गए उसको, इतने में वो निकल गया गाड़ी लेके। फिर हम लोग दो चार बंदे को चौकन्ना करेंगे ये इधर क्यों आया है, क्या मैटर है, इधर चक्कर लगवा रहा है। तो हम जब उससे पूछताछ करें, बोला नहीं साला चोर है ये और दो तीन बार जेल होके आ चुका है। उसका तो उसी मैटर से हम लोग चौकन्ना रहे वहीं पे। चौकन्ना रहने की बाद कुछ देर तक वहीं पे रहे, तो हम लोग खड़े होके वहीं सड़कों पे, तो रिटर्न वो इधर से गया, बड़ी तेज़ी में निकला उधर से। उसका बाद फिर कुछ देर तक आया नहीं, वहाँ से वो गायब हो गया। बाकी इधर रास्ता वास्ता पूरा चेक करके इधर उधर गलियों में हेडलाइट मार मार के सारा चीज़ देख के वहाँ से आया। उसके बाद दो बजे करीब करीब तो इसका यहाँ पे हत्या हो गया। हमें फ़ोन गया वहाँ पे, हम दो लगभग पाँच दस मिनट का रास्ता है हमारे घर से, वहाँ से नहीं और घर से, तो वहाँ से जब यहाँ आए दो तीन मिनट का इसका गला रहता हुआ था।
26 वर्ष उम्र थी रईसुद्दीन की और आप अंदाजा लगा सकते हैं दोस्तों, जब एक 26 साल का नौजवान होगा तो वो कैसा होगा। कोई साधारण लड़का नहीं हो सकता है, एक हिम्मत वाला हो सकता है। और अकेले इस रईसुद्दीन को जिस प्रकार से तरपा तरपा कर मौत के घाट उतार दिया, कोई एक व्यक्ति की ये जो है, एक व्यक्ति का ये काम हो नहीं सकता है। जरूर इसमें जो है कई सारे लोग संलिप्त है, इसकी जांच होगी फोरेंसिक टीम के द्वारा, तभी पता चलेगा। क्या लगता है अकेले जो है, जो मासूम रिजा जो है जिनको गिरफ्तार किया गया है, उन्होंने अकेले आपके भाई की जान ले ली?
नहीं सर, उसका कोई गैंग होगा पीछे, अकेले तो क्या उसका चार भी मिलके वो अकेला हैंडल कर लेता, उतना कमजोर नहीं।
कोई आपसी रंजिश भी था क्या?
नहीं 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 नहीं, कोई मैटर का दुश्मनी नहीं था।
दुश्मनी वगैरह होता है ना? कुछ नहीं था, ना दुश्मनी थी ना आपसी रंजिश था, फिर आखिर क्यों उसके जो, जो है जान के प्यासे हो गए?
नहीं, वार्ड सदस्य में जीता था, शायद उसी का कुछ होगा, जो उन लोग हार गए ये जीत गया था, इसी से कोई होगा।
हाँ, अच्छा, प्रत्याशी उन लोग भी थे क्या?
हाँ था,
कहीं ना कहीं मित्रों ये बहुत बड़ा जो है जांच का विषय है और इनकी जो है गहराई और गहराई से जो है जांच होनी चाहिए, फॉरेंसिक टीम आनी चाहिए और इसका एक जो है टीम का गठन होना चाहिए, उनके माध्यम से जो है इस जो है कत्ल को, इस हत्या की जो है जांच होनी चाहिए, जांच होनी चाहिए।
बिल्कुल जांच होनी चाहिए सर, जितना भी है सबको सब हिरासत में ले, जल्दी से जल्दी जितना हो कार्रवाई करे उसे।
दुर्भाग्य है इस देश का मित्रों, और दुर्भाग्य है इस अररिया जिला का और खासकर इस जोकी विधानसभा का। इस घर में मर्डर हुआ है और जोकी की पुलिस जो है, जोकी का एसएचओ जो है और एएसआई जो है, अभी मुझसे बात हुई, उनको मैंने कहा इस घर में मर्डर हुआ है और यहाँ तक एक भी होमगार्ड का जवान यहाँ पर तैनात नहीं है, अब बिहार पुलिस का कोई जवान यहाँ तैनात नहीं है। देखिए इससे पता चलता है कि किस प्रकार से जो है लापरवाही पुलिस के द्वारा भी बरती जा रही है। पुलिस पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। सुशासन बाबू की सरकार है, नीतीश कुमार की बिहार में सरकार बनी है महागठबंधन के साथ। नीतीश कुमार जी आपसे विनती है, ऐसे सब इंस्पेक्टर को और ऐसे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर को जितना जल्द हो सके आप निलंबित करने का काम करें। इतना बड़ा एक वार्ड एक वार्ड पार्षद है मित्रों, एक सम्मानजनक पद पर है, जनता के द्वारा चुना गया एक वार्ड सदस्य को जो है तरपा तरपा कर मार दिया जाता है। कैसे मार दिया गया वार्ड सदस्य को?
हमे यहाँ नहि छलहुँ हमर घर वहाँ छै।
कहाँ थे आप?
सतबिट्टा नहि दुश्मनी नहि छलै।
कोई जाति दुश्मनी भी था क्या? हाँ? अब क्या होना चाहिए? जो मारा है उसके साथ क्या होना चाहिए?
वएह ओकरो वएह काम करहो तखने सही हेतै।
वह कम क्या वही कम
ओकरो जबैत करहो ओकरो सुल्ली सजा दहो।
है ना?
हँ।
क्यों मारा?
क्यों मारा घर में ढुका करके? घर में अपना सो था, क्या दुश्मनी था उससे कि घर को जान से मार दिया उसको?
अपना बाल बच्चा के के पोसतै एखन ओकर बच्चा साथ रह जे छै।
मजाक बना करके रख दिया है दोस्तों, इस देश का मजाक बना के रख दिया है। आए दिन हत्याएं होती है, बेटी के साथ गैंगरेप होता है, लूट होता है घरों में, बच्चे का अपहरण होता है। पता नहीं इस सत्ता शासन प्रशासन पर बैठे लोगों की जो है आंख क्यों नहीं खुलता है। ये घर है, इस पर जो है अब भूत बसेरा करेगा, जिन्नात बसेरा करेगा, अब जो है चोर चिल्लर बसेरा करेंगे। ये घर पूरी तरह से मित्रों उजड़ चुका है। अब इस घर में रहने वाले बचे नहीं तो रहेगा कौन? ये सारे गांव के लोग हैं, बूढ़ी माँ है, देखिए सबके आंखों में जो है आंसू है। आंसू क्यों न हो, इनका चहिता, इनका लाडला जिनको वार्ड सदस्य चुन करके बनाया था, इन लोगों के बीच से आज जुदा हो गया। आइए बात करते हैं, कैसे मार दिया गया चाची, कैसे मारा, कैसे मारा?
बाबू हमें बहुत डर छै।
दूर से हैं आप? हाँ, ये चाची बताएगी। चाची जी कैसे मारा, कैसे मारा? हंस रहे हैं, हंस क्यों रहे हैं?
नहि
इतना इतना सोना हाथ लग गया है क्या हंस रहे हैं?
नहि हँसै छै
हंस क्यों रहे हैं? इस घर में कल मर्डर हुआ है, आप हंस रहे हैं। हैं?
नहि नहि हँसै छै बोलै नहि आबै छै।
हैं?
नहि गो
बोलिए ना, क्या हुआ था, कैसे मारा गया रईसुद्दीन को तड़पा के?
की बोलबो
चाची आज इसके बेटे को मारा गया है। चाची सुनिए इधर, चाची आज इनके बेटे को मारा गया है। कल नहीं बोलिएगा ना, कल आपके बेटे को जो है ना टांग हाथ पूरा सब कुछ काट देगा, गर्दन काट देगा, कोई सुनने वाला नहीं होगा। कैसे मारा था?
चक्कूसँ जभेद कए कऽ घरमे यहाँ कोइ नहि रहली फुटिया रहली घर। हमरा सनी वो बिटम रहलहुँ हमरा सनी पता नहि लागलो। जब जभेद कए कऽ चलऽ गेली तहन हमरा सनी मालूम भेलो तहन हमरा सनी उठि गेल हँ। तहन हमरा सनी देखलहुँ। हमरा सनी कोइ पता रहै तऽ हमरा सनी यहाँ गार्ड खड़ा रहै तहन हमरा सनी नहि रहलो मालूम नहि पता लागलो आब कोन कंटे रहै बच्चा कोन चीज भेलो कि नहि भेलो बच्चा जाने।
म-, मानवता जो है जिंदा नहीं रहा इस देश में, लोगों का जमीर जिंदा नहीं रहा, जमीर मर चुका दोस्तों। किस प्रकार से एक इंसान को जो है जानवरों के तरह जो है हलाल कर दिया गया, गला जो है काट दिया गया, जो है कलेजा नहीं थरथराया था क्या? तुम अपना भाई को, अपने बहन को इस प्रकार से मारता क्या? शर्म नहीं आया तुम्हारे अंदर क्या? तुम्हारे अंदर का जमीर जिंदा नहीं था क्या? तुम एक बार सोच लेता कि जिसको मार रहे हैं वो भी तो किसी का बेटा है, वो भी तो किसी का भाई है, किसी उसके भी सर पर जो है किसी का जो है कि साया है। अभी मैं उसकी पत्नी का भी वीडियो आपके सामने लाऊंगा। आइए तो है कपड़ा कहाँ रखे, कपड़ा जिस बिस्तर पर, जिस बिस्तर पर जो है उनको मारा गया, वो बिस्तर जो है खून से लहूलुहान है। दिखाइए, दिखाइए जरा, इसी चादर पर जो है रईसुद्दीन सोया हुआ था। आप देख सकते हैं खून किस प्रकार से है मित्रों। ये ब्लड है उनका, ये ब्लड है, ये ब्लड है, देखिए ये ब्लड है। और ये तकिया, इसमें भी ब्लड लगा हुआ है। ये देखिए, ये देखिए, जितने भी पत्रकार इस video को देख रहे हैं, सबसे विनती है, इधर दिखाइए दीपक जी, सबसे विनती है आप अररिया जिला का यह गांव जरूर आइए, आप हमसे संपर्क कीजिए और इस घर में आकर एक रिपोर्टिंग जरूर कीजिए, ताकि कोई हैवान जो है आगे ऐसी घटना घटने करने से पहले एक हजार बार।